नमस्कार साथियों, प्रतिज्ञा परिवार में स्वागत है। जैसा कि आप सब लोग कह रहे हैं कि bped mped के आखिर फिजिकल कब होंगे। एक तो आपने फिल्म देखी होगी जहां पर कह रही थी, वो एक महिला कह रही थी कि मेरे करण अर्जुन कब आएंगे। उसी प्रकार से आपका लगातार फ़ोन आ रहा है फिजिकल कब होगा। कई बच्चे इस तरह से भी फ़ोन कर रहे हैं, सर मेरी डेट निकल गई परीक्षा की, अब मैं इसके फॉर्म भर दूँ क्या? तो भैया मुझे लगता है कि यदि हम लोग समय की कदर नहीं करते हैं तो समय अपनी कदर नहीं करेगा। इन सभी के लिए हम लोग रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं और ना ही आप लोग, आप जानते ही हैं कि हम लोग तो उसमें ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, सब कुछ करने वाला vmou है। यदि आपने फॉर्म भर दिया है, सब कुछ ठीक हो रखा है, अब आपका फिजिकल कब होगा? फिजिकल के लिए भैया जी क्या करना है अपने को कि इनकी जो वेबसाइट है, जो कि आपको पता ही होगी, वेबसाइट जो है, इस वेबसाइट को अपन को ओपन करना है। मैं सब कुछ बातें आपसे डिस्कस करूंगा। हाँ, अब देखिएगा, इनकी जो वेबसाइट है, जो इनकी वेबसाइट है वो वेबसाइट ओपन कर लेनी है। इसके अलावा अभी तक इन्होंने जो है आपके सैंपल हेल्थ सर्टिफिकेट के अलावा इंफॉर्मेशन दे रखी है। इसके अलावा इन्होंने कुछ विशेष बातें यहाँ पर बता नहीं रखी है। यानी अभी जो वैकेंसी के लिए आपके फिजिकल है, आप मानकर चलें कि अक्टूबर के पहले सप्ताह के अंदर अंदर आपके फिजिकल हो जाएंगे। सेंटर कौन सा देगा ये पूरा का पूरा जो है आपका आ, आ, पूरा का पूरा जो फिजिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो तय करेगा। आप मानकर चले या तो जयपुर सेंटर रहेगा या कोटा सेंटर रहेगा। इसके अलावा दूसरे सेंटर रहने की संभावना नहीं है क्योंकि कैंडिडेट भी बहुत कम ही है। फिजिकल एक दिन में नहीं होंगे, दो तीन चार दिन तक चलते रहेंगे। फिजिकल के लिए बोर्ड आपको निर्देशित करेगा, उस हिसाब से जाना। और हो सकता है क्योंकि इसमें रनिंग रनिंग अकेली है तो हो सकता है एक दिन या दो दिन में ही हो जाए। छः हज़ार बच्चे बहुत ज़्यादा भी नहीं होते हैं, तो डिपेंड करता है कि बोर्ड कब तय करता है। बोर्ड के तय करने से ही सब चीज़ें संभव है। बहुत जल्द आपके पास आने वाली है फिजिकल के लिए सब मामला। आप लोग इस वेबसाइट के साथ जुड़े रहे, प्रतिज्ञा के साथ जुड़े रहें और अपनी तैयारी करते रहें। जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको मन खट्टा करने की कतई आवश्यकता नहीं है, अपनी तैयारी जारी रखें, कोई शॉर्टकट अपनाने की कोशिश नहीं करें। कई लोग हमें फ़ोन करते हैं कि सर कोई आपके पास जुगाड़ है क्या, यूनिवर्सिटी वालों से बाहर, राजस्थान से बाहर करवा देते हैं। नहीं नहीं भैया, हम लोग कहते हैं वापस अच्छे से तैयारी करो, अपना जो एडमिशन है राजस्थान यूनिवर्सिटी में कराने की कोशिश करो, और यदि उसके अंदर एडमिशन कराने की कोशिश करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको कॉलेज मिलनी मिलनी है। बढ़िया तरीके से जुड़े रहें और जैसे ही इसके बारे में कुछ अपडेट आएगी, आपसे ज़्यादा मुझे चिंता है आपकी, क्योंकि आप हमारे अपने हैं और प्रतिज्ञा परिवार ने आपको पता है जब तक आप सब जीरो थे तब से हम लोग आपके साथ हैं, आपको हीरो भी बनाया है, आगे हम लोग पीटीआई भी बनाएंगे और उस बनाने के लिए हम लोग लगातार कार्य कर रहे हैं। तो आप मानकर चलें, जैसे ही इसके बारे में कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा हम लोग आपको अपडेट देते रहेंगे। तब तक के लिए मुस्कुराते रहें, स्वस्थ रहें और फिजिकल करते रहें, दौड़ना नहीं भूलें। ऐसे नहीं कि मैं तो बैठा हूँ मजे कर रहा हूँ, फिजिकल हो जाएगा, फिजिकल ऐसे नहीं होगा। Practice makes a man perfect, practice करनी है। Thank you so much.